हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Mp Patvari की एक्सपेक्टेड कट ऑफ। जैसे कि अभी तक मैंने जितने भी एग्जाम देखे हैं Mp Patvari के, उसके हिसाब से मैंने पूरा Analysis करके अभी इस वीडियो में हम मैं आपको एक्सपेक्टेड एक कट ऑफ बताऊंगा, जिससे आपको पूरा अंदाज़ा लग जाएगा कि इतने मार्क्स आपको लेके ही आने चाहिए। और मुझे बहुत से मैसेज भी आ रहे थे क्योंकि मैंने एमपी पुलिस की एक कट ऑफ बताई थी और वो नियर बाई बिल्कुल करेक्ट ही मिली थी। मैं सेवेंटी अबोव आपको बताया था तो वो सेवेंटी अबोव ही आपकी कट ऑफ लगी थी, तो इसलिए मुझे मैसेज आ रहे थे, इसलिए मैंने एक ये वीडियो बनाने का डिसीजन लिया और आपका पूरा Analysis करके अभी तक के जितने भी पेपर मैंने देखे हैं Mp Patvari के, उसके हिसाब से मैं इसमें आपको कट ऑफ बताऊंगा। आप वीडियो को एंड तक देखिएगा और जो भी मेरा दोस्त इस वीडियो को पहली बार देख रहा है और अभी तक हमारे चैनल के साथ में नहीं जुड़ा है तो हमारे चैनल के साथ में जुड़ने के लिए नीचे रेड कलर का बटन दबा करके घंटी का आइकन ऑन रखे दोस्त, ताकि जितनी भी लेटेस्ट वीडियो आती रहे उनका मैसेज आपके पास पहुंचता रहे। Mp Patvari से रिलेटेड और भी बहुत सारी वीडियो चैनल पे अपलोड होती रहती है। जब तक आपके एग्जाम चलते रहेंगे तो और भी वीडियो अपलोड होती रहेगी और हर एक शिफ्ट का Analysis भी आपको मिलता रहेगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और घंटी के आइकन को भी ज़रूर ऑन कर लें, ताकि ये आप वीडियो का मैसेज भी आपके पास तभी पहुंच जाए जब वीडियो डले। ठीक है दोस्तों, और प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ओवरऑल आपके एग्जाम देखे जाए तो Mp Patvari के बहुत इजी एग्जाम आ रहे हैं अब की बार में, ज़्यादा हार्ड नहीं है। ठीक है, तो उसके हिसाब से अगर कट ऑफ देखी जाए तो आपकी जनरल की कट ऑफ पिछहत्तर से अस्सी जा सकती है और ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। अगर इसमें प्लस फाइव और प्लस माइनस फाइव आप रखिएगा, मतलब कि पाँच नंबर ऊपर और पाँच नंबर नीचे भी जा सकती है। ठीक है, इससे एक आपको आइडिया मिलेगा, कम से कम आपको सत्तर या पिछहत्तर नंबर तो आपके होने चाहिए ये सोचने के लिए कि आप सिलेक्शन के एलिजिबल है या नहीं है, और अस्सी तक भी आपकी कट ऑफ जा सकती है। ठीक है, आपको इससे इतना आइडिया मिल जाएगा। ओबीसी की बात करी जाए तो सेवेंटी थ्री टू सेवेंटी सेवन तक आपकी कट ऑफ जा सकती है। देखो कट ऑफ का तो ये एक्सपेक्टेड है, और दूसरी बात कट ऑफ डिपेंड नहीं करती कि आपका ओवरऑल एग्जाम, क्यों, क्योंकि आपका एग्जाम नॉर्मलाइजेशन के बेस पे होता है। किसी का नंबर सत्तर पे भी आ जाता है और किसी का अस्सी पे भी नहीं आता है। तो आप इस चीज़ को समझ रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन से आपका क्या होता है, किसी दिन पेपर हार्ड आया और किसी दिन ईजी आया तो हार्ड वाले दिन उसकी कट ऑफ नीचे चली जाएगी। जैसे किसी दिन पेपर हार्ड आया है और उस दिन सबके नंबर सिक्सटी आए हैं, ठीक है, तो उस दिन का मान लिया जाएगा कि ज़्यादातर मार्क्स सिक्सटी आए तो इसका मतलब पेपर हार्ड था। और किस दिन पेपर इजी आया तो ज़्यादातर बच्चों के अस्सी नंबर आए हैं तो उस दिन मान लिया जाएगा कि इस दिन पेपर इजी था। तो अस्सी वालों के पाँच दस नंबर नीचे आ जाएंगे और साठ वालों के पाँच दस नंबर ऊपर चले जाएंगे, तो ऐसे साठ वालों का भी नंबर आ सकता है और ऐसे अस्सी वालों का भी नंबर नीचे खिसक सकता है। मतलब अस्सी वालों को तो श्योरिटी रहती है कि आ ही जाएगा, पर पिछहत्तर वालों का फिर वहाँ पे चांस ऐसा हो जाता है कि यहाँ पे नंबर आए या ना आए। ठीक है, तो आपकी ये हो गई नॉर्मलाइजेशन की बात तो नॉर्मलाइजेशन में आपका प्लस फाइव और माइनस फाइव आपका रहता है हमेशा, क्योंकि ये अच्छा भी है क्योंकि किसी दिन पेपर हार्ड आता है और किसी दिन ईजी आता है, तो इससे एक इक्वलिटी बन रहती है, फेयर सिलेक्शन होता है। एससी वालों की बात करी जाए तो आपकी 67 से 70 तक आपकी कट ऑफ जा सकती है और 67 में आपका प्लस फाइव और प्लस फोर रखिएगा और प्लस माइनस सेवेंटी रख सेवेंटी में से माइनस फोर और फाइव मार्क्स रखिएगा क्योंकि ये एक्सपेक्टेड है। एसटी वालों के लिए भी 64 से 67 तक आपकी जा सकती है और इसमें भी प्लस फोर फाइव रखिएगा आप अपना प्लस माइनस। और ओवरऑल आपकी पैंसठ से अस्सी के बीच में आपकी जा सकती है कट ऑफ सभी, अगर सभी की देखी जाए जनरल ओबीसी एससी एसटी वालों की, ठीक है। और ये पूरा आपका पेपर देखा जाए तो पेपर ज़्यादा हार्ड नहीं आ रहा है आपकी बार। सभी पोर्शन आपका मैथ का पोर्शन देखा जाए तो बहुत ईजी आ रहा है। मैं जैसे भी पूरे पेपर देखे अभी तक बहुत ईजी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। बेसिक आपकी मैथ पूछी जा रही है, कंप्यूटर आपकी बेसिक पूछी जा रही है, तो उसके हिसाब से। और मार्क्स भी जैसे कमेंट बॉक्स में बताते हैं बहुत से दोस्त, तो उनके भी मार्क्स कोई एट्टी, एट्टी फाइव और मतलब ज़्यादातर मार्क्स इतने ही बताते हैं, ठीक है। तो आप टेंशन नहीं लेने का, आपका सिलेक्शन हो जाएगा अगर आप इनके बीच में अप्लाई करते हैं, इनके बीच में आपके नंबर आ रहे हैं। और अपना जिनका एग्ज़ाम बचा हुआ है तो कम से कम इतने तो लेके आए, कम से कम जो पहले आपको दिख रहे हैं पिछहत्तर, तिहत्तर, सिक्सटी सेवन, सिक्सटी फोर और सिक्सटी फाइव, इतने तो आपके आने चाहिए मार्क्स, ठीक है। तो आप ये कह सकते हैं कि हाँ हमारा सिलेक्शन हो सकता है। तो इतने मार्क्स आप लेकर आइएगा तो आप सिक्योरिटी के एरिया में खड़े हैं, ठीक है दोस्तों। अगर आपको इस वीडियो में कोई भी मिस्टेक लगती है या कुछ भी लगती है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और अपने मार्क्स जो अभी तक जितने भी स्टूडेंट एग्जाम दे चुके हैं तो वो भी अपने मार्क्स ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और वीडियो कैसी लगी आपको ये भी बताइएगा। और प्लीज़ वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा, ताकि जो भी एग्ज़ाम देने जा रहा है, जिसने दे लिया उसे कुछ एक्सपेक्टेशन मिल जाए, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक तो ज़रूर कर देना और शेयर कर देना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।